Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि फ्राइडे के दिन मार्केट किस प्रकार से काम करने वाला है। फ्राइडे के दिन Nifty bank Nifty दोनों के important support and resistance level क्या होने वाले हैं। तो पूरा वीडियो आपको देखना है, चीजें आपको तभी समझ में आएंगी। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं चार्ट के ऊपर और देख लेते हैं कि चार्ट हमारा क्या बोल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने ओपन कर लिया है Nifty का चार्ट, और Nifty के चार्ट को एनालिसिस करने से पहले मैं आप सभी को जो 15 August है उसकी बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूंगा। और मैं ये चाहता हूं कि आप जो लॉस करते हो, ठीक है, जो लॉस करने वाले हैं, मैं ये चाहता हूं कि आप उस लॉस से यहाँ पे फ्री हो जाओ। आप यहाँ पे अच्छे तरीके से काम करो, अच्छे तरीके से पैसे कमाओ और एक लर्निंग लेने के बाद में आप यहाँ पे काम करोगे तो आपको ऐसा करने से कोई रोक नहीं पाएगा। तो यहाँ पे इंडिपेंडेंस डे की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब चलते हैं जो चार्ट हमारा बोल रहा है उसके ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक अच्छी खासी तेजी हुई थी, उसके बाद में यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे मार्केट आया, उसके बाद में गैप डाउन ओपनिंग हुई। ठीक है, अब गैप डाउन ओपनिंग के अंदर यहाँ पे एक इसने क्या किया है, एक रेंज फॉर्मेशन की है, यानी कि ये यहां से यहां तक का जो गिरावट हुआ था उसका इसने क्या किया है, एक बाउंस लिया है और बाउंस के अंदर ये जो रेजिस्टेंस एरिया है यहां तक ये गया है। अब इसके अंदर आप देखोगे कि यहां से नेगेटिव कैंडल बनाई जो कि रेजिस्टेंस था, ठीक है, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन का रेजिस्टेंस है और साथ में कैंडल स्टिक जो बनी है वो भी नेगेटिव है। उसके बाद में ये कैंडल स्टिक एक्टिवेट भी हो गई है। ये जो यहाँ पे ट्रेंड लाइन थी ये ब्रेक डाउन करके कल क्लोज भी गया है करके, ठीक है। अब आज आप देखोगे इसके अंदर तो यहाँ पे एक छोटी सी इनसाइड कैंडल बनी है, छोटी सी कैंडल है, बहुत नैरो रेंज के अंदर ये काम करके गई है। तो अगर इसके पास गिरना है इसको, ठीक है, यहाँ पे गिरना है ना इसको, तो सबसे बेस्ट यहाँ पे सिनेरियो बना हुआ है चार्ट के अकॉर्डिंग कि एक अच्छी खासी यहाँ पे नेगेटिव कैंडल बनी, वो भी रेजिस्टेंस के पास में, और वो एक्टिवेट भी हुई अच्छी खासी रेड कैंडल के साथ में। उसी के साथ में आप देखोगे कि मार्केट ये जो यहाँ पे यहाँ पे ब्रेक डाउन करके गया था उसके पास में पूरा दिन रुका है, एक इनसाइड कैंडल बनी है डाउन साइड के लिए। तो अगर ये ब्रेक डाउन करता है लोज को, ठीक है, तो आपके सामने ये जो स्विंग लोज क्रिएट करके गया है ये, और उसके बाद में यहाँ पे जो आप देख सकते हो कि ये वाली जो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन का सपोर्ट है और साथ में ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, तो ये दोनों ही यहाँ पे काफी अच्छा सपोर्ट दे सकती है। तो यहाँ पे मार्केट को आने में टाइम नहीं लगेगा, तो ये चीज हो सकती है। लेकिन अब आपको ये ध्यान रखना है कि मार्केट के अंदर एक सिनेरियो हुआ है, सब लोग क्या सोच रहे हैं कि अब मार्केट गिर सकता है क्योंकि एक नैरो रेंज हो चुकी है मार्केट की और डिसाइसिवली तरीके से अपसाइड में यहाँ पे नहीं जा पा रहा है। और अभी क्या हो रहा है, लैक ऑफ बाइंग है, ठीक है, जो बाइंग है उसकी कमी होने वाली हो रही है, ठीक है। जो एफआईआई है वो आप देखोगे तो वो कंटिन्यूअसली सेल कर रहा है, तो जब तक वो सेल करेगा तब तक मार्केट रिकवर नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि अपर साइड के अंदर जैसे ही जाएगा तो सप्लाई आएगी, सप्लाई आएगी तो फिर मार्केट को गिरना पड़ेगा, तो इसमें रिकवरी अच्छे वाली नहीं आएगी। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। इसी के बाद में जो इजराइल और ईरान का मैटर चल रहा था उसमें कोई न्यूज नहीं निकल के आई अभी तक, लेकिन इसके ऊपर फोकस कर, करके रखिएगा कि कभी भी ये आ सकती है, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पे सब सिनेरियो हैं उनको देखोगे तो चार्ट के अकॉर्डिंग आपका चार्ट क्या बोल रहा है अपने को, ये चार्ट हमें ये बोल रहा है कि यहाँ पे वीकनेस है, ठीक है, वीकनेस है मार्केट के अंदर, और सेंटिमेंटल तरीके से अब लैक ऑफ बाइंग हो गया, एफआई की सेलिंग हो गई, तो ये भी सेंटिमेंटल तरीके से भी आप देखोगे तो क्या हो रहा है कि मार्केट है वो डाउन साइड के अंदर आ सकता है। तो ये सभी सिनेरियोज को देखोगे तो डाउन साइड में है, लेकिन इसका जस्ट अपोजिट मार्केट कर सकता है, तो वो चीज आपको कभी नहीं भूलनी है। जब यहाँ पे मार्केट के अंदर लोग है ना, जो थिंकिंग है लोगों की, वो यहाँ पे एक यहाँ पे काफी दिनों बाद में आप देख सकते हो कि उनके अंदर बाइंग के अंदर यहाँ पे कॉन्फिडेंस नहीं है, और अब वो सोच रहे हैं कि मार्केट एक करेक्शन में जा सकता है। तो ये पूरा विश्वास के साथ मैं बोलना चाहूंगा कि करेक्शन करेगा मार्केट, ठीक है, करेक्शन है वो करेगा, ठीक है, और ये यहां तक आएगा धीरे धीरे करके। लेकिन फर्स्ट टाइम जब मार्केट के अंदर लोग सोचते हैं ना, लोगों का जो यहाँ पे डिसीजन होता है कि अब मार्केट गिरेगा, ठीक है, करेक्शन करेगा, तो उसके एक से दो दिन के अंदर मार्केट क्या करे, क्या कर लेता है, रिकवरी कर लेता है। यानी कि वो सिर्फ क्या करता है, एक यहाँ पे बाउंस लेता है। तो हो सकता है कि फिर से एक बाउंस आ जाए और वो जो बाउंस है यहां तक आ सकता है, इसके लिए आप तैयार रहिएगा। लेकिन इसके पास में रेजिस्टेंस है, यहां से फिर से सेलिंग होगी, तो ये चीज भी इसमें हो सकती है। अगर यहां पे आप देखोगे कि ये यहाँ पे रेड कैंडल बनी है, उसमें इनसाइड कैंडल है और ये लो ब्रेक करता है, तो यहाँ पे फिर एक सेलिंग जो अपॉर्चुनिटी है वो यहीं से ओपन हो जाती है। लेकिन अगर यहाँ पे मार्केट रिवर्स करता है तो यहां तक ये बाउंस भी ले सकता है, ऊपर में 24,425 तक का बाउंस आ सकता है, ये आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा।
तो ये सिनेरियोज मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। अब इसके जो यहाँ पे फ्राइडे के जो लेवल हैं उनकी हम 15 मिनट के ऊपर चार्ट पे चल के लेवल है वो भी देख लेते हैं। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बताई हैं। अब 15 मिनट के चार्ट पे चल के जो लेवल है वो मैं आपको बता देता हूं। और चार्ट ओपन होने में थोड़ा सा यहाँ पे स्लो हो गया था, तो अब यहाँ पे मैं एक बार जो हमारे लेवल हैं वो भी लगा देता हूं Nifty के, तो आपको वो थोड़ा सा अच्छे से समझ में आएंगे। तो यहाँ पे मैंने जो लेवल हैं वो भी लगा दिए हैं, इनको मैं ऊपर कर देता हूं, तो ये ऊपर कर दिए हैं मैंने इनको। अब यहाँ पे आपके सामने क्या सिनेरियो हो रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो यहाँ पे एक चैनल का फॉर्मेशन हो रखा था, ये क्या हुआ है, ब्रेकडाउन किया है और अब इस जोन के अंदर ही पूरा दिन गुजार के चला गया है मार्केट, ठीक है। तो ये काफी अच्छी एक रेंज बन चुकी है। अब इस रेंज के ऊपर निकलेगा तो अप साइड में ट्रेड बनेंगे और अप साइड में ये जो ट्रेंड लाइन है हमारी वो रेजिस्टेंस देगी। और अगर इसके ऊपर निकलता है तो ये जो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे स्विंग यहाँ पे बने हुए हैं, हाई बने हुए हैं, तो ये एक काफी अच्छा रेजिस्टेंस एरिया यहाँ पे भी बनने वाला है। उसके ऊपर निकलेगा तो ये उसके बाद में फाइनली ये इस जोन में जा सकता है। सभी जो रेजिस्टेंस हैं मैंने आपके सामने लगा दिए हैं कि यहां तक ये आ सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि रेंज बनी हुई है, तो इसी रेंज के अंदर ओपन होकर के ये यहाँ पे ही घूमता हुआ यहाँ पे काम करता है। उसके बाद में ब्रेकआउट देता है तो बाइंग साइड में जा सकता है मार्केट, और बाइंग साइड के अंदर जाता है तो सब लोगों का सेंटीमेंट ये है कि डाउन साइड में जा सकता है, तो मार्केट उसका जस्ट अपोजिट कर सकता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि यहां से मार्केट जस्ट अपोजिट भी कर सकता है। और वो जस्ट अपोजिट करने का तरीका दो है, ठीक है। कैसा तरीका है, यहां पे ओपन होने के बाद में ये रेंज बनाए, उसके बाद में ब्रेकआउट देकर के अपसाइड में निकले। फर्स्ट थिंग ये आपको ध्यान रखनी है। और ब्रेकआउट देने के बाद में ये पुल बैक लेकर के फिर डे हाई निकालेगा, तभी हमारी एंट्री होगी। अब क्योंकि ये क्या कर सकता है, फॉल्स ब्रेकआउट दे सकता है और फॉल्स ब्रेकडाउन भी दे सकता है। तो फॉल्स ब्रेकआउट के अंदर फर्स्ट टाइम जब निकलेगा तब आपको नहीं फंसना है, ये आपको ध्यान रखना है। फॉल्स ब्रेकआउट के अंदर नहीं फंसना है। ब्रेकआउट के बाद में रिटेस्टिंग दे करके ये फिर से डे हाई या जो स्विंग टॉप बना हुआ होगा उसको निकालेगा, तभी आपको मान के चलना है कि मार्केट अपसाइड में जा सकता है। तो फर्स्ट थिंग तो ये होगी कि यहां से ब्रेकआउट देकर के अपसाइड में जाए। दूसरी चीज क्या है कि यहां पे ही ओपन होकर के नीचे चला जाए, ब्रेकडाउन दे दे, ठीक है, और फिर पूरा रिकवर करके अपसाइड में आ जाए। तो यहां पे फॉल्स जो ब्रेकडाउन है, ये ब्रेकआउट हो गया, फॉल्स ब्रेक डाउन दे करके रिवर्स करके जाएगा और अपर साइड के अंदर आकर के थोड़ा सा पुल बैक लेकर के निकलेगा, तो भी आप बाइंग साइड में जा सकते हो। तो ये अप साइड की चीजें हो गई।
डाउन साइड में भी सेम चीज कर सकता है ये, ठीक है। यहाँ पे ही रेंज ओपन करते और उसके बाद में ये क्या कर सकता है, हाँ इसमें एक रिस्क ले सकते हो क्योंकि डाउन साइड में सेलिंग तगड़े से होती है, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम पे ही ब्रेकडाउन देता है तो उसमें आप स्कैल्पिंग के लिए ट्रेड ले सकते हो, स्कैल्पिंग वाला, और वहां पे ये रिकवर करके फिर ये इसी जोन के अंदर आकर के फिर से नेगेटिव कैंडलस्टिक बनाता है, तो यहाँ पे भी सेल साइड का ट्रेड बनेगा। और फिर जब ये स्विंग जो यहाँ पे लो बना हुआ है, ठीक है, इसको ब्रेक करेगा तो भी इसके अंदर सेल साइड का ट्रेड इनिशिएट होगा। तो यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना है। और हो सकता है कि यहाँ पे रेंज बनाए, पहले फॉल्स ब्रेकआउट दे और उसके बाद में पूरा यहाँ पे गिर जाए मार्केट, और उसके बाद में ये जो जोन है उसी जोन में आकर के क्या करे, ये एक थोड़ा सा छोटा सा रेंज बनाए या फिर बाउंस ले और उसके बाद में डे लोज को ब्रेक करता है तो भी इसके अंदर डाउन साइड बन सकती है। तो ये आपको सिनेरियोज ध्यान रखना है। नीचे के साइड में मार्केट आता है तो आपके सामने ये जो लेवल है, मैं इनको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। तो ये लेवल आपको ध्यान में रखने हैं कि मार्केट है वो नीचे के अंदर ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। यहाँ पे लेवल्स मैंने आपको मार्क करके रख दिए हैं, तो इनको आपको ध्यान रखना है और किस तरीके से काम कर सकता है वो मैंने आपको बता दिया है। अब हम bank nifty की बात कर लेते हैं। bank nifty के अंदर आप देखोगे तो ये आप ध्यान से देखिएगा कि ये जो चैनल था, ठीक है, इस चैनल के अंदर मार्केट काम कर रहा था और यहाँ पे इसका ब्रेकआउट हुआ था। ब्रेकआउट से पहले इसने दो तीन दिन बिताए, ठीक है। और जो बड़ा चैनल था आप देख सकते हो कि ये जो ट्रेंड लाइन आ रही है, ये ट्रेंड लाइन है, उसका ब्रेकआउट यहाँ पे इसने लगभग पांच से छह दिन एक रेंज बना करके निकाला था। तो ये ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद में यहाँ पे इसने एक रेंज का फॉर्मेशन किया और फिर ये वापस उसी चैनल के अंदर एंटर कर गया। तो यहाँ पे ये चीज समझ में आ गई कि धीरे धीरे करके ये डाउन साइड वाली जो ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ आएगा। उसकी तरफ आने के बीच में आप देखोगे तो ये ट्रेंड लाइन जो हमारी थी उसका इसने सपोर्ट लिया और वापस उस जो ब्रेकडाउन का लेवल था वहां पे इसने रेजिस्टेंस लिया। जब गिर रहा था यहां पे सपोर्ट लिया, यहां पे रेजिस्टेंस लिया, फिर से गिर गया। तो यहां पे आप देखोगे कि गिरने के बाद में ये वाला जो एरिया है, इस एरिया के अंदर फिर से इसने एक अच्छा खासा फ्लैग पैटर्न बनाया है और फिर गिर चुका है। और यहाँ पे इसके अंदर भी एक काफी अच्छी छोटी सी रेंज बनी हुई है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखनी है कि ये एक काफी अच्छा सपोर्ट एरिया है यहाँ पे, और उस सपोर्ट एरिया के अंदर आज ब्रेकडाउन करके नहीं गया, एक छोटी सी रेंज के अंदर मार्केट काम करके गया है। आप देख सकते हो कि हाई कितना है, 49,959 का है और जो लो है इसका 49,654 का है। तो आप मोटा मोटा इसको आप पकड़ के चलोगे तो 300 पॉइंट का ही सिर्फ मार्केट ने काम किया है। ये bank nifty है, bank nifty ने 300 पॉइंट की रेंज के अंदर ही काम किया है। तो अब यहां पे ब्रेकडाउन देता है ना, तो सीधा ये वाली जो ट्रेंड लाइन है ये हमारा सपोर्ट के जैसे काम करेगी और उसके नीचे आप देख सकते हो कि यहां पे ये जो लोस हैं हमारे, ये भी हमारे लोस यहाँ पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन का भी सपोर्ट है, ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट है, तो फिर से यहां से बाउंस बैक की तैयारी हो सकती है।
तो उस चीज के लिए आप तैयार रहिएगा। तो यहाँ पे भी धीरे धीरे करके मार्केट है वो आपको नीचे लाएगा। इसमें बाउंस आते रहते हैं, ऐसा नहीं है कि बाउंस नहीं आएंगे, लोग उसमें बाउंस आते ही ये समझने लगते हैं कि यहाँ पे अब मार्केट गिरना बंद होगा, लेकिन वो गिरने का ही एक प्रोसेस होता है। मार्केट कभी भी एक डायरेक्शन के अंदर, यूनी डायरेक्शन में थोड़ी ना गिरेगा, वो इसी तरीके से यहाँ पे ऊपर नीचे करता हुआ गिरेगा और यहाँ पे जब ऊपर भी जाता है तो इसी तरीके से ऊपर नीचे करता हुआ जाता है। तो उसमें आपको डरने घबराने की जरूरत नहीं है। अब इसके जो लेवल हैं वो भी यहाँ पे मैं आपके सामने 15 मिनट के चार्ट के ऊपर एक बार मैं 15 मिनट का चार्ट है वो इसके अंदर लगा देता हूं। तो यहाँ पे हो सकता है कि नेटवर्क के अंदर कोई प्रॉब्लम हो, तो मैं एक बार अपना जो ब्रॉडबैंड में तो कोई ना कोई इश्यू आ ही रहा होगा, ब्रॉडबैंड में तो नहीं है, मैं इसको ब्रॉडबैंड में सही है, यहाँ पे फोन से ही ये कनेक्टेड था तो मैं इसको ब्रॉडबैंड से कनेक्ट कर देता हूँ एक बार। तो यहाँ पे मैंने इसको ब्रॉडबैंड से कनेक्ट कर दिया है अब, ठीक है। अब यहाँ पे आपके सामने मैं इसको 15 मिनट के चार्ट के ऊपर चल ले चलता हूं और फिर इसके अंदर जो लेवल है वो भी इसके अंदर बता देता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे लेवल्स मैं आपके सामने रख देता हूं ताकि वो आपको समझ में आए, ठीक है। तो यहाँ पे लेवल है वो मैंने रख दिए हैं। इस चार्ट को मैं अगर थोड़ा सा छोटा कर दूं तो ये लेवल यहाँ पे रख जाएंगे। अब यहाँ पे भी आप सिनेरियो देख सकते हो कि ये जो यहाँ पे लोज क्रिएट किए हुए थे, ठीक है, आप देख सकते हो कि यहाँ पे स्विंग लो है, यहाँ पे स्विंग लो है। इन्हीं स्विंग लोज के पास में मार्केट ने क्या किया है, आज पूरा दिन बिताया है और यहाँ पे एक रेंज का बना करके गया है। तो आप ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे ही ओपनिंग दे देता है, तो यहाँ पे ओपनिंग देने के बाद में दोनों सिनेरियो, जैसे मैंने bank Nifty सॉरी Nifty के अंदर बताया कि ये ऊपर में भी आ सकता है और ब्रेकडाउन भी दे सकता है, लेकिन अगर ये गैप डाउन ओपनिंग देता है तो इसके अंदर रिकवरी के चांसेस ज्यादा होंगे, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और गैप अप ओपनिंग देता है तो यहाँ पे इसके अंदर सेलिंग के जो यहाँ पे चांसेस हैं वो फिर से बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जब भी मार्केट 50,100 के पास में आएगा तो इसके अंदर सेलिंग प्रेशर फिर से इसके अंदर बनने लगेगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये जो रेंज है उसका अपर साइड और लोअर साइड आपको मार्क करके रखना है। यहाँ पे मैंने लगा दिया है, इस रेंज के अंदर ओपन होकर के ऊपर में निकल सकता है और डाउन साइड में भी निकल सकता है। डाउन साइड में डायरेक्टली आप ट्रेड ले सकते हो क्योंकि वहां पे सेलिंग प्रेशर ज्यादा होता है तो मार्केट ज्यादा तरीके से गिर सकता है, और अपर साइड में ब्रेकआउट देता है तो इसको रिटेस्टिंग करने के बाद में जो हाई है वो निकलेगा, डे हाई, तो ही आप ट्रेड लीजिएगा। तो अपर साइड के अंदर निकालता है तो यहाँ पे ये जो हमारा रेजिस्टेंस एरिया बनेगा ये आपको ध्यान रखना है, उसके ऊपर ये यहाँ पे रेजिस्टेंस एरिया है, उसके ऊपर ये रेजिस्टेंस बनेगा, उसके बाद में ये रेजिस्टेंस एरिया है और ये फाइनली हमारा रेजिस्टेंस एरिया है। डाउन साइड के अंदर ये यहाँ पे Forty seven thousand seven forty nine thousand seven hundred को ब्रेक डाउन करता है तो सीधे ये जो लेवल है, ठीक है, यही सबसे अच्छे सपोर्ट एरियाज हैं। तो यहाँ पे ये बहुत कम है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरियाज है, तो इनको आपको मार्क करके रखना है। ज्यादा मैंने नहीं दिए हैं क्योंकि सबसे अच्छे यही हैं, ठीक है, तो इनको ही आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे भी दोनों डायरेक्शन के अंदर मोमेंटम आ सकता है, गैप अप ओपनिंग होगी तो फिर से सेलिंग आ सकती है। इसके अंदर false break out and false break down का आपको ध्यान रखना है, लेकिन इसके अंदर फॉल्स ब्रेक डाउन होने के चांसेस थोड़े से हाँ हो सकता है, लेकिन स्कैल्पिंग का ट्रेड उसमें बन सकता है, ठीक है, क्योंकि सेलिंग तेज होती है। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बता दिया है कि जो bank Nifty है उसके सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या है और जो Nifty है, ठीक है, उसके सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहने वाले हैं। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.